दोस्तो दुनिया भर के अलग-अलग हिस्सों में कई ऐसी परमपराएं और रिती रिवाज मनाये जाते हैं जिन पर यकीन करना भी मुश्किल होता है ऐसा ही एक रिवाज कमबोडिया से जुड़ा हुआ है जहां पिता अपनी पुत्रियों के लिए वो करते हैं जिसकी आप कलपना भी नहीं कर सकते हैं दोस्तो इस रिवाज के तहत लड़कियों को अपने पती के चुनाव के लिए अन्य पुरसों के साथ संबंद बनाने की छूट होती है तो आईए जानते हैं इसके बारे में दोस्तो यह रिवाज कमबोडिया की केरूंग समुदाय के लोगों में फालो किया जाता है इसके तहत लड़कियों का मासिक धर्म सुरू होते ही यानि 13-15 साल की उम्र में उनके लिए अलग जोपडिया बना दी जाती हैं जिसे लव हट कहा जाता है इसके बाद परिवार वाले लड़की को अपना पती चुनने के लिए लड़कों से संबंद बनाने के लिए प्रोस साहिद करते हैं दोस्तो यानि जब तक लड़की को अपनी पसंद का लाई पार्टनर नहीं मिल जाता तब तक उसे अन्य लोगों के साथ सम्बंद बनाने की छूट होती है दोस्तों खास बात यह है कि इस समुदाय की लड़कियों को अन्य पूरिसों के साथ सम्मंद बनाने में कोई असहजता महसूस नहीं होती यहां की लड़किया इस परंपरा को लेकर काफी confident रहती हैं और जानती हैं कि उन्हें अपने पार्टनर में क्या चाहिए बलकि उनका मानना था कि इन लब हट्स की वज़ा से उन्हें अपना सही पार्टनर चुनने का मौका मिला है जिसका जिक्र bookletia.com और अन्य रिपोर्ट्स में भी मिलता है जो इस समुदाय पर लिखी गई दोस्तो जिन लोगों के साथ लड़किया संबंद बनाती हैं अगर उनमें से कोई उन्हें हमसफर के रूप में पसंद आ जाता है तो बाकी लोग इससे दुखी या जरन मैसूस नहीं करते ना किसी तरह का द्वेस भाव देखा जाता है बलकि खुसी-खुसी दोनों की साध करा दी जाती है और वो हमेशा के लिए एक पवित्र बंधन में बद जाते हैं तो दौस्तो इस जानकारी को लेकर आपके क्या बीचाए आप आपने बीचार को कमेंट करके यह जरूर बताइए दोस्तो वैसे जब हमने इस बात को सुना जब हमें यह जानकारी मिली तो हमें बड़ा अजीब लगा आपको कैसा लगा आप जरूर कमेंट करके बताइए और दोस्तो वीडियो की जानकारी अच्छी लिगी हो तो एक लाइक और वीडियो को लोगो तक सेर जरू करिए और दोस्तो इस चैनल पर अपलोड होने वाले वीडियो को सबसे पहले देखने के लि आपके दोस्तो नेक्स वीडियो मिलते हैं नेक्स टॉपिक के साथ बाके तब तक के लिए आप सभी का अपने केमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद